ज़ैन अगली सुबह उठा और देखा कि उसकी वाइफ पहले से ही रेडी हो रही थी। वह बेड पर बैठ गया और बस उसे देखता रहा। वह क्रीपी दिखने की कोशिश नहीं कर रहा था, लेकिन उसे अपनी रूटीन करते हुए घूरने से उसे शांति का एहसास हुआ। उनकी शादी को अभी एक दिन ही हुआ है और उसने पहले ही उसके थॉट्स पर कब्जा कर लिया है। कल रात जब वह शावर करके वापस आया तो उसकी जान पहले से ही बेड पर सो रही थी। वह बिल्कुल परी लग रही थी और वह सिर्फ उसकी थी। लैला पूरे समय उसकी घूरती निगाहों को महसूस कर सकती थी, लेकिन उसने इसे नजरअंदाज करने की कोशिश की। वह मेकअप करने के लिए वैनिटी पर बैठी थी, तभी उसके दिमाग में पिछली रात की घटनाएं घूमने लगी। वह शर्माए बिना नहीं रह सकी। वह उठी और क्लोजेट में चली गई। वह नहीं चाहती थी कि जैन उसके लाल गाल देखे और उसका मजाक उड़ाए। लैला ने डार्क ग्रीन कलर की कमीज पहनी जिस पर गोल्डन और शॉकिंग पिंक का काम था। इसके साथ उसने मैचिंग गोल्डन पैंट भी पहनी थी। बाहर निकलते हुए उसने देखा कि जैन बेड पर नहीं था, जिसका मतलब शायद वह बाथरूम में था। वह एक बार फिर वैनिटी के सामने बैठ गई और अपना मेकअप शुरू कर दिया। जब उसका काम पूरा हो गया तो जैन अपने बालों को को जेल लगा करके और जीन्स के साथ एक स्किन टाइट टी शर्ट पहनकर बाहर चला गया। लैला उठी और दरवाजे की ओर जाने से पहले अपना दुपट्टा पकड़ लिया। जब तक कि वो बाहर जाती उसे जैन ने उसकी कलाई से खींच जिसके वजह से वो उसके सीने से टकरा गई। उसने जैन से नजरें मिलाने के लिए ऊपर देखा। जैन ने कहा, हम एक साथ नीचे जाएंगे। लैला ने बस अपना सिर हिलाया और नीचे देखा। अपनी घड़ी पहनने के बाद जैन आया और उसने लैला की पीठ पर अपना हाथ रखा और उसे कमरे से बाहर ले गया। जैसे ही वह डाइनिंग रूम में दाखिल हुई, जब उसने अपने पूरे परिवार को वहां देखा तो तुरंत उसकी आंखें चमक उठीं। वह उनकी ओर दौड़ी और अपने दो साल के भतीजे हादी सहित सभी को गले लगाया। वह बड़े, लाल, गोल मटोल गालों और बड़ी भूरी आंखों वाला सबसे प्यारा बच्चा था। वह हमेशा हंसते मुस्कुराते रहता था। हमें तो भूल ही गए, उसकी सास ने चिढ़ाया। उन्हें सलाम करने जाने से पहले वह तुरंत शर्मिंदगी से लाल हो गई। शाहिस्ता बेगम, बच्ची को ना तंग करो, उसके ससुर ने जवाब दिया। शाहिस्ता ने बस अपने हस्बैंड की ओर नजरें घुमाईं।
मजाक कर रही थी। आप सब इतनी सीरियसली से ले जाते हैं। अब उसके हस्बैंड की आंखें घुमाने की बारी थी। लैला का परिवार जो नाश्ता लाया था उसे खाने के लिए सभी लोग बैठ गए। लैला सबसे लास्ट में बैठने वालों में से एक थी और उसने देखा कि जैन के बगल में एकमात्र खाली कुर्सी थी। अल्लाह का शुक्र है कि उसकी गोद में हादी भी था, इसलिए यह ऑकवर्ड नहीं होगा। मामू, एक प्यारी सी आवाज निकली जो केवल और केवल अनाया की थी। वह गोद में बैठे के लिए अपने मामू की ओर लपकी, जबकि उसके मामू उसकी हरकतों पर हंसते रहे। जैसे ही सभी ने खाना शुरू किया, अनाया ने अपनी नज़र पूरी तरह से लैला पर फोकस्ड रखी। मामू, छोटी लड़की ने अपनी निगाहें पूरी तरह से लैला पर फोकस्ड रखते हुए सवाल किया। हाँ, प्रिंसेस, जैन ने पूछा। अब तक हर कोई उनकी बातचीत सुन रहा था। क्या वो आपको मुझसे दूर ले जाएगी? अनाया ने सवाल किया। उसके बॉटम लिप्स कांप रहे थे। मैं एक अच्छी लड़की बनने का प्रॉमिस करती हूँ, बस मुझे अपने से दूर मत जाने दो, छोटी लड़की चिल्लाई। आप उसकी आंखों में आंसुओं का अंदाजा आसानी से लगा सकते हैं। अरे नहीं, नहीं, प्रिंसेस, वह मुझे तुमसे दूर नहीं ले जाएगी, जैन ने उसकी आंखें पोंछते हुए कहा। प्रॉमिस? उसने एक बार फिर सवाल किया। प्रॉमिस, जैन ने जवाब दिया और उसके माथे को चूमा। लैला मेंटली उनके रिश्ते से आश्चर्यचकित थी। चिंता मत करो लैला, वह तुम्हारे बच्चों के साथ भी ऐसा ही करेगा, जहरा ने कहा, जैसे कि यह सामान्य हो और लैला तुरंत अपनी पूरी खाते वक्त खांसने लगी। जैन ने उसे पानी का गिलास दिया, जबकि हर कोई लैला के लाल गालों पर हंस रहा था। जहरा के हस्बैंड अहद ने उसे अपनी तरफ धकेला। वह उसकी ओर मुड़ी और घूर कर बोली, क्या? मैं सिर्फ फैक्ट्स पर बात कर रही हूँ, जहरा ने अपना बचाव किया। बाद में लैला सैलून में अपने ससुराल वालों द्वारा उसे लेने का इंतजार कर रही थी। आज उसका वलीमा था और वह थोड़ी घबराई हुई थी। वह बस यही चाहती थी कि शादी का यह पूरा मामला पहले ही खत्म हो जाए। यह बहुत थका देने वाला आज की ड्रेस में ब्लूइश ग्रे कलर की ड्रेस के साथ पीच कलर का दुपट्टा शामिल था। उसके ससुराल वालों ने एक आउटडोर फंक्शन आयोजित करने का निर्णय लिया।
आज मौसम भी अच्छा था, न ज़्यादा गर्मी न ज़्यादा सर्दी। वह अपने थॉट्स में इतनी खोई हुई थी कि उसने अपने हस्बैंड को सैलून में आता हुए नहीं देखा। जैन ने ब्लैक कलर का अरमानी सूट और नीचे व्हाइट शर्ट पहना हुआ था। उसके माता पिता को थोड़ा बिजी द इसलिए जैन को लैला को लेने जाना पड़ा। जब वह सैलून में दाखिल हुआ तो उसकी नज़र तुरंत उस पर पड़ी और हमेशा की तरह वह एक परी की तरह लग रही थी। उसके चेहरे पर झुंझलाहट थी। नो डाउट वह सोच रही थी कि उसके ससुराल वाले कहाँ हैं। जब तक वह उसके पास नहीं गया और अपना गला साफ नहीं किया तब तक उसने उस पर ध्यान नहीं दिया। उसने उसकी ओर देखा और उसकी आंखें शौक से फैल गईं। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह उसे लेने आएगा। आप? उसने सवाल किया। उसने बस उसकी ओर अपनी आंखें घुमाईं। चलो, हमें पहले ही देर हो रही है, उसने बस इतना कहा। और इसमें गलती किसकी है? वह चुपचाप बुदबुदाती रही, लेकिन जैन ने उसकी बात सुनी और उसे अनदेखा करना ही बेहतर समझा। उसे बैठाने के बाद वे रिसेप्शन की ओर चले गए। कार की सवारी कुछ ऑकवर्ड थी, क्योंकि उनमें से किसी के पास कहने के लिए हाँ, वह फुसफुसाई जब जैन ने अपनी नाक उसकी गर्दन के मोड़ से नीचे की और अपना चेहरा उसकी गर्दन में छिपा दिया। उसने अपना दूसरा हाथ भी उसकी कमर के चारों ओर घुमाया, उतना और उसकी खुशबू में सांस ली। वह घूमा और बाथरूम में चला गया, जहां लैला अभी भी अपनी सांसों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी। कुछ मिनटों के बाद वह पहले से बिछाए गए कंफर्टेबल कपड़ों में बदल गई और खुद को चादर में लपेट लिया। दरवाज़ा खुला और लैला ने जैन की ओर देखा लेकिन तुरंत फ्रीज हो गई। उसके पास फ्रिकिन सिक्स पैक था। वह जानती थी कि वह एथलेटिक है लेकिन उसने यह नहीं सोचा था कि उसके पास सिक्स पैक होंगे। उन्होंने जो ब्लैक जॉगर्स पहने थे वे इतने नीचे थे कि आप उनकी वी लाइन देख सकते थे। जब लैला ने पीछे मुड़कर उसके चेहरे की ओर देखा तो उसने देखा कि वह उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। उसने शर्मिंदा होकर दूसरी ओर देखा और खुद को एक छोटे बच्चे की तरह कंबल के नीचे छिपा लिया। उसने कमरे में एक गहरी हंसी की आवाज सुनी। कुछ मिनट बाद जैन भी बेड पर कूद पड़ा। लैला? जी, उसने पूछा। मुझे आशा है कि आपको इस बात से प्रॉब्लम नहीं होगी कि मैं शर्टलेस सो रहा हूँ।